Hi friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपको सिखाएँगे गाजर का बर्फ़ी, हलवाई जैसे गाजर के बर्फ़ी कैसे बनाते हैं। तो let's start and empower yourself. तो चलिए हम देख लेते हैं हमें इंग्रेडिएंट्स क्या क्या लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कप पाउडर मिल्क को और मिल्क को एक साथ गैस में स्टोव के ऊपर बैठा दिया है कढ़ाई में। इसे हमें पूरा गाढ़ा करना है, मतलब इसे हमें मावा बनाना है। तो देखिए इसमें थोड़ा सा हम घी भी डालेंगे। घी डालने के बाद ये बहुत अच्छे से मावा बन जाते हैं। तो देखिए वन टेबलस्पून मैंने यहाँ पर घी डाल दिया है और इसे हिलाते रहना है, बिल्कुल हिलाते रहना है ताकि ये नीचे से जल ना जाए। जल जाने से इसका स्वाद बिगड़ जाएगा। ये पूरा हिलाने के बाद, गाढ़ा होने के बाद हम इसे निकाल के एक कटोरी में रख देंगे। अब इसी कढ़ाई में मैं यहाँ पर दो कप ग्रेटेड गाजर डाल दिया है और वन टेबलस्पून मैंने यहाँ पर वनस्पति डाला है, क्योंकि गाजर का हलवा को थोड़ा सेट करने के लिए मैंने डाला है। और वन टेबलस्पून घी डालेंगे और एक कप मैं यहाँ पर शुगर डालेंगे। तो ये शुगर को डालने के बाद, ये देखिए शुगर डालने के बाद गाजर जो है ग्रेटेड गाजर आपसे ही सॉफ्ट हो जाते हैं। अब देखो इसमें मैंने एक कप दूध भी डाल दिया है। अब डाल के इसे हिलाते रहना है, जल ना जाए ध्यान रखना है। और इसको जो हलवा बनते हैं उसे थोड़ा ज़्यादा इसे पाक देना है, क्योंकि इसे पूरा सेट करना है बर्फ़ी जैसा। बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। अब देखो मैंने मावा एक कटोरी में निकाल के रखा है और इलायची को मैं पाउडर बना रही हूँ। अब देखो ये ऑलमोस्ट हो ही आ रहे हैं, जैसे कि ये वाइट वाइट बबल्स आ रहे हैं मतलब, और साइड से देखो ये पूरा कढ़ाई से निकल के आ रहा है, तो मतलब ऑलमोस्ट ये हो गया है। देखो ये एकदम गाढ़ा बन चुका है। अब इसमें मैं इलायची के पाउडर डाल दूँगी। ये देखो इसको जितना गाढ़ा चाहिए उतना गाढ़ा ये बन चुका है। आप देख सकते हो इसे प्लेट में डालते ही ये सेट हो जाएगा। अब प्लेट में ग्रीस करने के लिए मैं घी डालूँगी। घी को पूरा स्प्रेड कर देंगे प्लेट में और देखिए पूरा कढ़ाई से ये अलग हो गया है। तो अब इसे मैं प्लेट में निकालूँगी। तो ये बना के आप गेस्ट आने से भी ट्रीट कर सकते हो और कहीं आप गेस्ट के घर जा रहे हो तो पैक करके आप ले भी जा सकते हो। बहुत ही टेस्टी बनता है, विंटर में आप ज़रूर बनाना। अब देखो ये गाजर को मैं प्लेट के ऊपर, कोई भी प्लेट के ऊपर आप कर सकते हो, करके आपको सिर्फ बर्फ़ी काटना है। इसे पूरा मैं स्प्रेड कर दूँगी।
स्प्रेड करने के बाद थोड़ा से आप छोड़ देना, मतलब थोड़ा ठंडा हो जाए तभी आप इसके ऊपर वो जो मावा मैंने बना के रखा है उसे हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे, पूरा इवेंचुअली उसको स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए, ये जो मावा बना के रखा था इसे इसके ऊपर पूरा स्प्रेड कर देंगे। स्प्रेड करने के बाद हम गार्निश करेंगे nuts से। आप कोई भी nuts ले सकते हो। ये मैंने लाइन दे के nuts को गार्निश किया है ताकि हम जब बर्फ़ी काटेंगे तो सबके ऊपर आए। अब देखो मैंने इसके ऊपर सैफरन भी डाला है, बहुत ही टेस्टी है। आप कोशिश करो, खुश रहो। Thank you.